खरीफ सीजन 2020 से 21 की धान खरीदी प्रक्रिया की प्रशासन द्वारा समयावधि बढ़ाई जाने से धान उत्पादक किसानों को थोड़ी राहत मिली है। ये अवधि पहले 30 सितंबर तक ही थी, ऐसे में अब उसे बढ़ाकर 15 अक्टूबर तक कर दिया गया है। ये जानकारी मौदा कृषि उपज बाजार समिति के कार्यालय द्वारा प्राप्त हुई।
किसानों को उनके एंड्रॉयड मोबाइल द्वारा घर से ही राजस्व विभाग से संबंधित सभी समस्याओं का निपटारा हो, किसानों के समय की बचत हो, इसलिए राजस्व विभाग द्वारा ई फसल परीक्षण ऐप डाउनलोड करने की योजना शुरू की गई। लेकिन तहसील के किसानों को कभी नेटवर्क की तो कभी अन्य समस्याओं को लेकर काफ़ी दिक्कतें जा रही थी और इस ऐप में किसान द्वारा पूरी जानकारी भरने के बाद भले ही जानकारी डाउनलोड हो रही थी, लेकिन उसके बाद फसल का फोटो डाउनलोड नहीं हो पा रहा था और यह समस्या आज भी बरकरार है। इसके लिए तहसील के सभी किसानों ने अवधि बढ़ाने की प्रशासन से मांग की थी। इस ऐप के माध्यम से तहसील के अभी तक धान खरीदी केंद्र में सिर्फ पाँच प्रतिशत ही किसानों द्वारा धान खरीदी के लिए पंजीयन हुआ था। शेष पंचानवे प्रतिशत किसानों द्वारा तकनीकी दिक्कतों के कारण धान खरीदी का पंजीयन नहीं कर पाए। इस निर्णय से अब धान खरीदी का पंजीयन कराने में थोड़ा समय और मिलने से उनको थोड़ी राहत मिली है।